Welcome dear students, today we learn class class twelfth lesson eight. ये राजस्थान बोर्ड का है, The Gift of the Magi. तो ये जो सेकंड बुक अपनी पेनोरमा है उससे लिया गया है। और this lesson is written by William Sydney Porter. और विलियम सिडनी पोर्टर है उसके अंदर एक जो नव विवाहित जोड़ा है, युवा जो जोड़ा है, जिसके अंदर पुरुष का नाम है वो जिम है और महिला का नाम है डेला है, और वो एक दूसरे से सबसे ज़्यादा प्रेम करते हैं। और क्रिसमस की पूर्व संध्या के ऊपर एक दूसरे को उपहार देने के लिए उन्होंने अपनी सबसे कीमती चीज़ जिनके ऊपर उनको गर्व था, जिसके अंदर जिम के पास में उसकी पिता और उसके पितामह के द्वारा दी गई जो सोने की घड़ी है उसको बेच दिया, और डेला के लिए उसने एक अच्छा सुनहरा कंघा है वो खरीदा। जबकि डेला है वो जिम को उसकी घड़ी के लिए एक अच्छी चैन या फीता है वो खरीदने के लिए अपने जो सबसे सुंदर और सुनहरे जो बाल थे उनको भी बेच दिया। और इस प्रकार से यहाँ पर जो द मजाई, मजाई उन लोगों को कहते हैं जो कि ईसा के जन्म के समय वो पूर्व के बुद्धिमान लोग जो ईसा के लिए उपहार लेके आए थे। और इस प्रकार से यहाँ पर उन उपहारों से भी ज़्यादा जो मूल्यवान उपहार हैं या ज़्यादा जो भावना के साथ में दिए गए उपहार हैं वो जिम और डेला के उपहार हैं। इसका वर्णन बच्चों अपन को इस लेसन के अंदर मिलेगा। तो सबसे पहले अपन अबाउट द राइटर है उसके बारे में लेते हैं। तो विलियम सिडनी पोर्टर, तो life span of William Sydney Porter 1862 to 1920, यानी अठारह सौ बासठ से 1910 तक इन उनका जो जीवन लाइफ स्पान या जीवन अवधि रही है। Wrote under the pen name O Henry, तो इन्होंने O Henry उपनाम से अपनी जितना भी लेखन कार्य है वो किया। He is a short story writer of the United States of America, और ये संयुक्त राज्य अमेरिका है उनके एक लघु कहानी लेखक हैं। He has written 600 stories, और उन्होंने लगभग 600 लघु कहानियाँ या कहानियाँ हैं वो लिखी। Noted for their blending, blending यानी मिक्सचर या मिक्सचर या मिलान ऑफ ह्यूमर एंड पैथोज, और उनकी जो कहानियाँ हैं वो उल्लेखनीय हैं किसके लिए, एक तो ह्यूमर हास्य और पैथोज यानी करुणा है उसके मिश्रण के लिए इसको जानी जाती हैं। O Henry's stories are remarkable for the ingenious twist, ingenious यानी शानदार या उत्कृष्ट। तो O Henry की जो कहानियाँ हैं वो उल्लेखनीय है कि उनमें एक शानदार ट्विस्ट या घुमाव आता है। ऑफ ए सरप्राइज एंडिंग, जब उसका अंत होता है तो अंत के अंदर एक आश्चर्य आश्चर्यजनक अंत उसका पाया जाता है। He is regarded as one of the grand master of modern short stories, regarded यानी माना जाता है, और उनको जो आधुनिक लघु कहानियां हैं उनका ग्रांड मास्टर या पुरोधा है वो माना जाता है।
अब अपन इसका ओरिजिनल टेक्स्ट है उससे उसको शुरू करते हैं। उससे पहले बच्चों अबाउट द स्टोरी लेते हैं। तो अबाउट द स्टोरी के अंदर The Gift of the Magi, यानी इसका जो टाइटल है वो क्या है, The Gift of the Magi या पूर्व के उन बुद्धिमान लोगों का उपहार, is one of the writer's most celebrated stories. यह लेखक की सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध कहानियां हैं उनमें से एक है। It narrates, narrates यानी रिलेट्स या वर्णन करती है। यह कहानी वर्णन करती है a strange incident in the life of a poor young couple. Strange incident एक विचित्र घटना है, वो एक पुअर यंग कपल, कपल जोड़े को बोलते हैं बच्चों। तो एक नया गरीब जोड़ा था, इस कपल के अंदर मेल तो कौन है, मेल तो जिम है और फीमेल डेला है। तो उनके, उनके जीवन में एक ऐसी घटना घटी, उसका वर्णन अपन को इसके अंदर मिलता है। Who sacrificed the most precious possession of each other's joy, और उसने एक दूसरे की खुशी के लिए अपना जो सबसे कीमती जो उपहार हैं उनको उन्होंने सेक्रीफाइस कर दिया, बलिदान कर दिया। तो यहाँ पर उन दोनों की सबसे कीमती चीज़ें क्या थी, यहाँ पर जो जिम है उसके पास तो जो गोल्डन वॉच है, रिस्ट वॉच है, वो सबसे कीमती चीज़ थी, और डेला है उसके जो सुनहरे लंबे बाल हैं वो सबसे कीमती चीज़ थी। और उन दोनों ने अपनी कीमती चीज़ों को एक दूसरे के उपहार के लिए त्याग कर दिया। तो इसका वर्णन अपन को मिलता है कि इसलिए क्या, क्या ये त्याग अदर्स जो on the eve of Christmas, Christmas की पूर्व संध्या के ऊपर एक दूसरे की खुशी के लिए उन्होंने इतना बड़ा त्याग कर दिया। तो now start original text dear students. अब हम इसका ओरिजिनल टेक्स्ट है, विषय वस्तु है, उसको शुरू करते हैं। और इसको शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करना, और कमेंट सेक्शन में जाकर के किसी प्रकार का कमेंट्स हो तो वो भी बच्चों आप अवश्य लिखना। अब अपन इसको शुरू करते हैं। इससे पहले मैंने आपको हिंदी में इसका अर्थ बता दिया है कि इस कहानी के अंदर जो एक यंग कपल है उनके जीवन के अंदर घटने वाली एक इंसिडेंट है, उसके बारे में वर्णन है। उस इंसिडेंट के अंदर क्या है कि एक यंग कपल है जिसके अंदर मेल का नाम या पुरुष का नाम तो क्या है, जिम है, और फीमेल का नाम डेला है। वो एक दूसरे से अत्यधिक प्रेम करते हैं और उन्होंने जिम है क्रिसमस की पूर्व संध्या के ऊपर उपहार देने की जो परंपरा है वो मैजाई लोग जब प्रभु यीशु के लिए जो उपहार लेकर के आए थे तभी से चल रही है, और इसलिए ये भी एक दूसरे को, ये कपल है वो भी अपना उपहार है वो देना चाहते हैं। और ऐसी स्थिति के अंदर वो एक उनके पास चूँकि वो गरीब हैं इसलिए पैसा नहीं है, तो एक दूसरे को उपहार देने के लिए डेला है वो अपने सबसे कीमती जिनके ऊपर वह गर्व करती थी वो बाल है वो कटवा देती है, और जिम है वो तो वह अपने बाल कटवा करके और जिम के लिए जो घड़ी है उसके लिए एक प्लेटिनम की चेन लेकर के आती है। और जिम है वो डेला के लिए, जो डेला हमेशा एक अच्छे सुनहरे गोल्डन कढ़ाई किया हुआ जो कंघा है उसके लिए ललचाती थी, तो वो अपनी रिस्ट वॉच बेच करके वो कंघा लेकर के आते हैं और इस प्रकार से एक सरप्राइजिंग एंड इस स्टोरी के अंदर मिलता है। तो वो अपन आगे now start original text. One dollar and eighty cent seven cents, एक dollar and eighty seven cents और सत्यासी सेंट्स, दैट वाज ऑल, यही सब कुछ था। And sixty cent of it was in pennies, और इनके अंदर भी जो सिक्सटी या साठ सेंट्स हैं वो भी पेनी के रूप में, ये एक मुद्रा की इकाई है तो पेनी के रूप में थे। Pennies saved one and two at a time by bulldozing, bulldozing यानी बाध्य करके, द ग्रोजर। और ये जो पेनीज थे इनको बचाया गया था एक बार में या दो बार में बाध्य करके किन लोगों को, द ग्रोजर से यानी खुदरा व्यापारी को, एंड द वेजिटेबल मैन और सब्जी बेचने वाले को, एंड द बूचर कसाई को, अंटिल वंस चिक्स ब्लड, और जब तक कि उन लोगों के शर्म नहीं आ जाती, चिक्स ब्लड यानी शर्म से गाल लाल नहीं हो जाते, विद द साइलेंट इम्पुटेशन, जब उनके ऊपर चुपचाप इम्पुटेशन यानी यह लांछन लगाया जाता, ओ परसिमोनी यानी कंजूसी का, यानी उन लोगों के ऊपर कंजूसी का आरोप लगा लगा करके और उनको बाध्य करके एक एक पैनी है वो उन लोगों ने बचाई थी। That such close dealing implied, और इस प्रकार से ये एकदम निकट की डीलिंग या सौदा है वो लागू होता था या होता था। Three times Della counted it, और डेला है इसने बहुत ही मुश्किल से इन पैसों को बचाया था। और three times Della counted in, Della ने इस राशि को तीन बार गिना, one dollar and eighty seven cents, और इसके अंदर एक डॉलर और एट्टी सेवन यानी सत्यासी सेंट्स थे। एंड द नेक्स्ट डे, और अगले दिन, वुड बी क्रिसमस, ये क्रिसमस का दिन था। There was clearly nothing left to do but flop down on the shabby little couch. There was clearly nothing left to do, और वहाँ पर करने के लिए कुछ भी नहीं बचा था, नथिंग यानी कुछ भी नहीं, but flop down, flop down यानी गिर जाना, on the shabby little couch, couch सोफे को बोलते हैं बच्चों, सेबी यानी फटेवाल, और इस प्रकार से वह एक छोटे से फटे पुराने सोफे के अंदर गिर जाती है। And howl and crying, howl यानी क्राइंग, और उसके अंदर सुबकने लग जाती है, रोने लग जाती है। सो डेला डिड इट, और डेला ने भी ऐसा ही किया, यानी डेला भी उसके पास पर्याप्त पैसे नहीं थे इसलिए सोफे में सो करके रोने लग गई। Which instigate the moral reflection, और इस प्रकार से इंस्टिगेट यानी सुलगाना या प्रेरित करना, उसका जो नैतिक सोच या प्रतिबिंब है, that life is made of sobs, और अब की बार उसने ये जान लिया कि जो जीवन है वो सोब्स यानी सुबकियों से, यानी व्यक्ति का जीवन है वो दुखी होता है, यह लाइफ बनी हुई है दुख के लिए, स्निप से नाक सिकोड़ने के लिए या सूसू करने के लिए, एंड स्माइल्स, और इसके अंदर मुस्कुराहट होती है। तो उसने बाद में अपनी जो मोरल रिफ्लेक्स में क्या सोचा कि जीवन है वो किससे बनी हुई है, एक तो सुबकने से यानी रोने से, स्निप्स यानी नाक सूसू करने से, एंड स्माइल्स और उसमें कुछ स्माइल्स या मुस्कान भी होती है। विथ स्निप्स प्रीडोमिनेटिंग, लेकिन ये जो जीवन है ना इसके अंदर स्निप्स या नाक को सूसू करना या सुकुड़ना ये प्रीडोमिनेटिंग यानी ये प्रधान रूप से होता है, यानी खुशी तो बहुत कम होती है और दुख ज़्यादा होता है, ऐसा डेला ने अपने आप में माना। While the mistress of the home is gradually subsiding from the first stage to the second, और मिस्ट्रेस मालकिन को बोलते हैं बच्चों, और उस घर की जो मालकिन है ग्रेजुअली यानी धीरे धीरे, सबसाइडिंग, सबसाइडिंग यानी कम डाउन कम करना, from the first stage to the second, जब वह पहली स्टेज से सेकंड स्टेज के अंदर आती है, take a look at the home, और वह घर की ओर देखती है, ए फर्निश्ड फ्लैट, और उसका जो फ्लैट था उसका आवास था वो एक अच्छी तरह से सुसज्जित था, एट एट पर एट पर डॉलर पर वीक, और उसके किराए के रूप में आठ डॉलर प्रत्येक सप्ताह के दिए जाते थे। It did not exactly beggar description, और यहाँ पर इससे ज़्यादा बड़ा बेगर डिस्क्रिप्शन या वर्णन वहाँ पर नहीं था। But it certainly had that word on the look out for the mendicancy squad, लेकिन उनके घर के ऊपर कुछ ऐसे शब्द थे जो देखे जा सकते थे जिससे कि वो मेडिकेंसी स्क्वाड यानी जो भिखारियां हैं उनको भगाने वाला दल है उसकी नज़र उसके ऊपर पड़ती थी, यानी वो घर है वो एक अच्छी स्थिति में था। इन द वेस्टिबुल, वेस्टिबुल यानी एंट्रेंस रूम को बोलते हैं बच्चों, वे, वेस्टिबुल यानी प्रवेश कक्ष। इन द वेस्टिबुल प्रवेश कक्ष के अंदर below a letter box in which no letter would go, और वहाँ पर एक लेटर बॉक्स था जिसके अंदर into which no letter would go, कोई भी पत्र है वो आता जाता नहीं था। And an electric button from which no mortal finger could coax a ring, और वहाँ पर एक इलेक्ट्रिक बटन था या बिजली का एक बटन था, और from which no mortal, mortal finger, mortal किसको बोलते हैं, नश्वर को बोलते हैं या मनुष्य के लिए यहाँ पे, यहाँ पर यूज हुआ है। और इसके ऊपर कॉक्स, कॉक्स यानी उसके ऊपर सहलाना, उस जो रिंग या घंटी का बटन था उसके ऊपर किसी भी मानव की जो अंगुली है वो नहीं लगी थी। आल्सो अप्रेंटिंग देर अनटू, और इससे संबद्ध था वहीं पर was a card being the name, एक कार्ड के ऊपर बीरिंग द नेम जिसके ऊपर नाम लिखा हुआ था मिस्टर जेम्स डिलिंगम यंग, यानी ये जो पुअर यंग कपल है वो कौन थे, मिस्टर जेम्स डिलिंगम यंग, यानी उसका जो मेल है उसका नाम था मिस्टर जेम्स डिलिंगम यंग है वो उसका नाम था। द डिलिंगम, डिलिंगम उस परिवार, डिलिंगम परिवार के लिए यूज हुआ है। Had been flung to the bridge during a former period of prosperity, former यानी पहले की, पीरियड ऑफ प्रोस्पेरिटी, प्रोस्पेरिटी यानी खुशहाल, पूर्व खुशहाली के समय ये जो डिलिंगम परिवार है उन्होंने बहुत ही अच्छा ब्रिज, ब्रिज यानी सुहानी हवा को कहते हैं, यानी अच्छा समय उनका गुजरा था। When its possessor was being paid thirty per week, और जब इसका जो मालिक था उसको थर्टी डॉलर पर वीक इस कमरे का किराया है वो दिया जाता था, इस फ्लैट का किराया दिया जाता था। Now when the income was shrunk, shrunk यानी रिड्यूस्ड, और जब उनकी इनकम या आय है वो कम हो गई टू ट्वेंटी डॉलर यानी बीस डॉलर तक उनकी आय कम हो गई। The letters of Dillingham looked blurred, और अब जो डिलिंगम जो परिवार है उसके लिखे हुए जो शब्द हैं वो ब्लर्ड यानी धुंधले हो गए थे। As though they were thinking seriously of contracting to modest and unamusing, as though they were thinking, और ऐसा वो लोग सोच रहे थे गंभीर रूप से, ऑफ कॉन्ट्रैक्टिंग, कॉन्ट्रैक्टिंग यानी सीमित किया जा रहा था, टू ए मोडेस्ट विनम्र एंड अनअम्यूजिंग, अनअम्यूजिंग यानी न मानना, डी अनअम्यूजिंग डी यानी डी के रूप में वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहे थे, डी उसका प्रतीक था। But whenever Mister James Dillingham Young came home and reached his flat above the he was called Jim. Mister James Dillingham Young came home, और जब, when ever यानी जब कभी, लेकिन जब कभी मिस्टर जेम्स डिलिंगम यंग है वो अपने घर आता, and reached his flat above he was called Jim, और जब वह अपने फ्लैट के अंदर ऊपर पहुंचता तो उसे जिम नाम से पुकारा जाता था। And greatly hugged by Mrs Jim, Jim Dillingham Young, और वहाँ जाने के ऊपर हग्ड यानी सीने से लगाना, आलिंगन करना, और उस समय जो श्रीमती जेम्स डिलिंगम है उसके द्वारा उसको सीने से लगा लिया जाता था। Already introduced to you as Della, और यहाँ पर जो श्रीमती जेम डिलिंगम है उसका मैंने पहले ही आपको परिचय करा दिया गया डेला के रूप में, विच इज़ वेरी गुड, जो कि बहुत ही अच्छी थी। Della finished her cry and attended to her cheeks with a powder rag. Della है अपना रोना है वो समाप्त कर दिया, and attended to her cheeks with a powder rag, rag यानी पुराना, और उसने अपना जो एक पाउडर है या एक महीन पाउडर होता है ना, उस पाउडर से अपने जो गाल हैं उनको सफ़ेद पाउडर उनके ऊपर लगा दिया। She stood by the window and looked out dully at a grey, grey cat walking a grey fence in grey backyard. She stood by the window, और वह खिड़की के पास में खड़ी हो गई, एंड लुक्ड आउट ड्यूली, और वह बिल्कुल ड्यूली यानी उदासीनता के साथ में, और वह बाहर की ओर उदासीनता से उसने देखा। At a grey cat walking a grey fence, जिस प्रकार से एक भूरी जो बिल्ली है, ग्रे फेंस यानी भूरी जो बाड़ है उसकी ओर जाती है, इन ए ग्रे बैकयार्ड, एक भूरे या धुंधले बैकयार्ड या अहाते के अंदर। टुमारो आने वाला कल, वुड बी क्रिसमस, Christmas day, और आने वाला जो दिन है वो क्रिसमस का दिन था। And she had only one point eight seven dollar with which to buy Jim present, और उसके पास में केवल एक पॉइंट सत्तासी डॉलर की ही राशि थी। Which which to buy Jim a present, और उसी से उसको एक प्रेजेंट या उपहार खरीदना था। She had been saving every penny she could for months, और उसने प्रत्येक पेनी को इस तरह से बचाया जितनी कि वो कई महीनों से बचा सकती थी। विथ दिस रिजल्ट, और उसका परिणाम यही था, twenty dollar a week doesn't go far, और बीस डॉलर की जो रकम है वो ज़्यादा दिन नहीं चलती थी। Expenses had been greater than she had calculated, और उनके एक्सपेंसेज या जो खर्चे हैं वो इतने ज़्यादा हो गए जितना कि उसने गणना की थी। दे ऑलवेज आर, जैसा कि होता है। Only one point eight seven dollar to buy a present for Jim, और उसके पास में केवल जिम के लिए उपहार खरीदने के लिए केवल एक पॉइंट सत्तासी डॉलर ही थे। मैनी ए हैप्पी होवर्स, और कई जो प्रसन्नता के जो घंटे थे। She had spend planning for something nice for him, she had spend planning, और उसने कई दिन तक ये जो योजना है वो बनाई for something nice for him, कि वह उसके लिए अच्छा करे, यानी वह जिम के लिए एक अच्छा प्रेजेंट है वो खरीदना चाहती थी। ऐसी योजना उसकी कई दिनों से चल रही थी। समथिंग फाइन, कोई एक अच्छी चीज़ हो, एंड रेयर, दुर्लभ भी हो, एंड स्टर्लिंग, स्टर्लिंग यानी उत्कृष्ट, और उत्कृष्ट भी होनी चाहिए। तो वो एक ऐसा उपहार खरीदना चाह रही थी कि वो चीज़ फाइन हो, रेयर हो और स्टर्लिंग यानी उत्कृष्ट हो। Something just a little bit near to being worthy, और एक ऐसी चीज़ हो, छोटी सी ऐसी चीज़ हो जो इतनी वर्दी या योग्य हो, of the honour of being owned by him, यानी जिस ऑफ द होनर जो इतनी सम्मान वाली हो, of being owned by Jim, जिसका अधिकारी है वो जिम है, यानी जिम जितने सम्मान का अधिकारी है ना, वैसे ही सम्मान की चीज़ जिम के लिए, प्रेजेंट के लिए होनी चाहिए। There was a piers glass, pier glass, pier glass यानी बाहर की ओर उभरा, उभरा हुआ जो कांच है उसको बोलते हैं बच्चों। तो there was a pier glass between the windows of the room, और उस कमरे की जो खिड़की है उसके बाहर है वो एक खिड़की, खिड़की से बाहर एक छोटा सा गिलास है वो बाहर उभरा हुआ था। परहैप्स शायद you have seen a pier glass in a eight dollar flat, और संभवतः आप आठ डॉलर पर वीक के किराए के अंदर जो फ्लैट मिलता है ना, उसके अंदर ऐसा, ऐसी बाहर निकली हुई खिड़की वाला ग्लास आप देख लेते हैं। A very thin and very agile person में, और इस प्रकार से ये, ये एक बहुत ही पतला और एजाइल यानी फुर्तीला पर्सन था ये। By observing his reflection in a rapid sequence of longitudinal strips, longitudinal बच्चों क्षैतिज को बोलते हैं।
स्ट्रिप्स एंड धारियाँ बाई ऑब्जर्विंग हिज रिफ्लेक्शन और उसने अपना जो प्रतिबिंब है वो देखा इन रैपिड सीक्वेंस यानी शीघ्रता से, क्रमागत रूप से क्षैतिज दो धारियाँ हैं उनके अंदर। Obtain a fairly accurate accurate conception of his looks और इस प्रकार से उसने अपनी लुक्स या जो दिखाई देने की एक्यूरेट या सही धारणा है वो प्राप्त की। डेला बीइंग स्लेंडर और डेला है वो एक स्लेंडर यानी पतली थी हेड मास्टर द आर्ट और वह अपनी कला है उसके अंदर निपुण थी। सडनली अचानक she whirled from the window W H I R L E D whirled यानी घूम गई और अचानक वह उस खिड़की से घूम गई and stood before the glass और वह उस दर्पण के सामने खड़ी हो गई। Her eyes were shining brilliantly उसकी आँखें हैं वो बहुत तेज़ी से चमक रही थी। But her face had lost its colour within twenty second लेकिन बट हर फेस लेकिन उसका जो चेहरा है, उसने अपना जो रंग है, वो खो दिया विद इन ट्वेंटी सेकेंड केवल बीस सेकेंड के अंदर। रैपिडली शीघ्रता से she pulled down her hair she pulled down उसने पुल डाउन यानी नीचे डाल दिया हर हेयर उसके बाल एंड और let it fall to its full length और अपने जो बाल हैं उनको पूरी लंबाई के अंदर फैला दिया। नाउ अब there were two possessions of Jim's Dillingham Young in which they both took mighty pride. अब इस लाइन को देखना बच्चों कि जो डिलिंगम यंग्स हैं, जिनके अंदर कौन है, एक साइड में तो जिम है और दूसरी साइड में डेला है। उन दोनों के पास में दो चीज़ें ऐसी स्वामित्व की थी कि उनके ऊपर वो सबसे ज़्यादा प्राइड या गर्व करते थे। One was Jim's gold watch और उनमें एक तो थी जो जिम है उसकी गोल्ड वॉच या सोने की घड़ी थी। जिम्स, जिम की सोने की घड़ी थी। That had been his father's and his grandfather's और जो उसने अपने पिता से प्राप्त की थी और उन्होंने उसका पिता है वो उनके दादा से प्राप्त की थी। The other was Della's hair और दूसरा था वो डेला के हेयर या बाल थे। अब had the queen of Sheba lived in the flat across the air shaft air shaft यानी वायु कुपिका। तो ये क्या कहता है कि यदि जो शिबा की रानी है ना, वो उसकी खिड़की के पार, उसकी खिड़की के पार वहाँ पर रहती या निवास करती, Della would have let her hair hang out of the window. और ऐसी स्थिति के अंदर डेला है वो अपने बालों को उस खिड़की से नीचे लटका देती, हैंग यानी लटका देना, सम सम डे किसी दिन, to dry to just desperate her majesty jewels and gift, to dry यानी सुखाने के लिए, जस्ट टू डेस्परेट और हताशा के लिए, हर मेजेस्टी यानी उसकी गरिमा, ज्वेल्स एंड गिफ्ट्स। और इस प्रकार से उस रानी के जो उपहार और रत्न है ना, वो भी उनके सामने कम आंके जाते, उसके बाल हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट थे। और ऐसी स्थिति के और यहाँ पर जो राइटर है वो कल्पना करता है, had King Solomon been the janitor, और यदि राजा जो सोलोमन है वो जेंटर होता या दरबान होता या रखवाला होता, with all his treasures piled up in the basement, और यदि वह अपने सारा खजाना और रत्न है वो एक बेसमेंट या जो बेसमेंट होता है या अंदर नीचे का ज़मीन का अंदर जो, जो मकान होता है उसमें सारे के सारे जो ज्वेल गहने खजाना है उनको पाइल अप, उनका ढेर लगा देता और उनकी रखवाली करता। Jim would have pulled out his watch every time he passed, और यदि जिम है वो उधर से गुजरता और अपनी जो रिस्ट वॉच है या अपनी घड़ी है वो अपने साथ में रखता, just to see him pluck at his beard from envy. तो उस समय राजा सोलोमन को देखा जा सकता था कि उसकी दाढ़ी के अंदर एक जो ईर्ष्या है वो दिखाई देती, यानी उसका पूरा का पूरा जो राजा सोलोमन का खजाना है वो भी जिम की जो गोल्डन वॉच है उसके सामने फीका पड़ जाता। ये यहाँ पर राइटर कहना चाहता है। So now Della's beautiful hair fell about her, और ऐसी स्थिति के अंदर नाउ यानी अब, डेलाज ब्यूटीफुल हेयर, डेला के जो सुंदर बाल हैं, फेल अबाउट हर, वो लगभग गिर गए। Rippling and shining like a cascade, cascade बच्चों वाटरफॉल या झरने को बोलते हैं। रिपलिंग यानी लहरदार, और उसके जो बाल हैं वो लहरदार थे, शाइनिंग चमक रहे थे, जिस प्रकार से एक झरना होता है वो ब्राउन वाटर्स जिसके अंदर भूरा पानी हो, यानी भूरे पानी के झरने की तरह उसके बाल दिखाई दे रहे थे। It reached below her knees, और ये उसके जो नीज या घुटने हैं वहाँ तक ये पहुँच रहे थे बाल। And made itself almost a garment for her, और ये उसके लिए गारमेंट यानी पोशाक या वस्त्र हैं, वो उसके लिए वस्त्र का निर्माण ये बाल कर रहे थे। एंड देन, और तब, she did it up again, और वह दोबारा ऐसा ही किया, नर्वसली हताश होकर के, एंड क्विकली और शीघ्रता से। Once she fluttered for a minute, और वह कुछ मिनट के लिए फ्लेटर्ड यानी फड़फड़ाई, एंड स्टूड स्टिल, और वह अब खड़ी हो गई। While a tear or two splashed on the worn red carpet, और तब उसकी आँखों से एक या दो बाल हैं, एक या दो जो आँसू हैं वो गिर करके उस कारपेट लाल कलर, कलर की जो घिसी हुई, वोर्न यानी घिसी हुई, घिसी हुई लाल कलर की घिसी हुई जो कारपेट है उसके ऊपर आकर के उसके जो आँसू हैं वो गिर पड़े। तो ये डेला की स्थिति बताता है। तो थैंक यू डियर स्टूडेंट्स, इस पार्ट के अंदर अपन इतना ही करेंगे और जो आगे के पार्ट हैं उसके अंदर आपको आगे hindi explanation बताएगी, बताई जाएगी और question answer भी बताए जाएंगे। और आप, आपको कोई मीनिंग यदि नहीं समझ में आया हो तो कमेंट सेक्शन में देवें, जिससे कि आपको मीनिंग वगैरह भी साथ-साथ में बताया जाए। Thank you.